नमस्कार साथियों, मैं भवानी सिंह चुंडावत ऑनलाइन क्लासेस में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। जैसा कि विदित है, राजस्थान में तीन से चार दिनों से कोरोना वायरस की महामारी के कारण पूरे राजस्थान में समस्त कोचिंग संस्थानों में छुट्टियां कर दी गई है। इसी के तहत कि विद्यार्थियों के पास मैं नहीं पहुंच पा रहा हूं, परंतु घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। अपन जो है ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से व्याकरण के जो अध्याय हैं उनको पढ़ेंगे और समझेंगे। यदि आपको किसी भी प्रश्न में कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, उसका उत्तर मैं आपको अगले वीडियो में जरूर दूंगा। देखिए, अपन पहला अध्याय शुरू करते हैं, भाषा का विकास क्रम। आइए मित्रों, अपन भाषा का विकास क्रम पहला अध्याय शुरू करते हैं। देखिएगा, जैसा कि लिखा है, सबसे पहले भाषा का विकास क्रम, और भाषा का विकास क्रम जो हो रहा है वह हो रहा है छह चरणों में। अब भाषा का विकास क्रम जो छह चरणों में होता है, अर्थात सीधी सी बात ये कह सकते हैं, ये एक बच्चे से लेकर अपन उदाहरण से समझेंगे कैसे। सबसे पहले लिखा है छह, एक छह होता है इस तरह का जिसके साथ विसर्ग दिया गया होता है, जिसके साथ विसर्ग दिया गया होता है, यह प्रायः अशुद्ध होता है। यह शब्द शुद्धि की दृष्टि से अशुद्ध होता है। अब बात करता है पहले चरण की। जो पहला चरण है वह है ध्वनि। ध्वनि किसे कहते हैं? तो सबसे पहले परिभाषा सुनिएगा। ध्वनि का अर्थ होता है किसी भी आवाज को अपन ध्वनि कह सकते हैं। कोई भी आवाज होगी वह हमारी ध्वनि कहलाएगी। अब बात करते हैं भाषा के विकास क्रम में ध्वनि का क्या तात्पर्य है, समझते हैं। छोटी सी बात लेते हैं, बच्चे के जन्म से लेते हैं। जब बच्चा जन्म लेता है तो सबसे पहले वह एक ही बात सीखता है, वह होती है ध्वनि। क्या होती है? ध्वनि। अब बच्चा जब ध्वनि मुंह से निकालता है तो ये ध्यान रखना है, बच्चे के लिए वह सार्थक हो सकती है, परंतु माँ बाप के लिए वह सार्थक नहीं होती। माता पिता उसे कभी नहीं समझ सकते कि बच्चा उस ध्वनि से क्या समझाना चाह रहा। तो मैंने यहाँ पर एक बिंदु बना रखा है अस्पष्ट। ध्वनि का जो अर्थ होता है वह सदैव अस्पष्ट होता है। ध्वनि सारी की सारी अस्पष्ट होती है। इसके बाद में जो दूसरा चरण है वह चरण है भाषा ध्वनि, और भाषा ध्वनि का जो अर्थ लिखा है अपेक्षाकृत स्पष्ट। अब बात करते हैं भाषा ध्वनि किसे कहते हैं। जैसे कि मैं बोल रहा हूं, ये एक भाषा में बोल रहा हूं, अर्थात ये ध्वनि नहीं कहलाएगी, ये भाषा ध्वनि कहलाएगी। और जो ध्वनि होती है वह केवल सुनाई देती है, उसको अपन समझ नहीं सकते और ध्वनि का कोई अर्थ नहीं होता, परंतु भाषा ध्वनि का अर्थ होता है, उसको समझा जा सकता है, उसको सुनकर अपन उसका अर्थ स्पष्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं भाषा ध्वनि क्यों अपेक्षाकृत स्पष्ट है। अपेक्षा का अर्थ होता है इसकी तुलना में ये ज्यादा स्पष्ट होगी। इसके बाद में बालक सीखता है वर्ण, और वर्ण के नीचे एरो बना के लिखा गया है कि सबसे स्पष्ट वर्ण सबसे स्पष्ट होता है। क्यों वर्ण सबसे स्पष्ट होगा? सीधी सी बात है, वर्ण को लिखा भी जाता है, वर्ण को बोला भी जाता है, अर्थात जिसको अपन लिख सकते हैं, जिसको अपन बोल सकते हैं, उसका अर्थ ज्यादा स्पष्ट होगा। अर्थात वर्ण के दो रूप होते हैं। ये परीक्षा में बहुत बार प्रश्न पूछा गया आरपीसी में कि वर्ण के कितने रूप होते हैं, तो आपको सीधा सा जवाब देना है कि दो रूप होते हैं। कौन कौन सा? एक मौखिक रूप होता है, दूसरा लिखित रूप होता है।
मौखिक का अर्थ जिसका उच्चरित होता है, लिखित मतलब जो उच्चरित ध्वनियों को अपन लिख लेते हैं वह लिखित कहलाते हैं। अब बात करते हैं कि वर्ण कौन कौन, अवर्ण है, आ वर्ण है, क वर्ण है और ई वर्ण है, और ये क भी हमारा क्या है, वर्ण है, इसके नीचे हलंत आ जाएगा। इसके बाद में एक चरण अगला आएगा, वो आता है अक्षर। अब अपन बात करते हैं कि अक्षर किसे कहते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, इस अक्षर के बारे में बहुत सारी भ्रांतियां हैं भिन्न भिन्न किताबों में, और सबसे बड़ी भ्रांतियां हैं गाइडों के अंदर। अक्षर को जो परिभाषित किया गया है वह वर्तमान में जितनी भी गाइडों में दिया गया है वह सबसे ज्यादा गलत पढ़ाया गया है। और अक्षर होता क्या है इसके बारे में अपन चर्चा करते हैं। अक्षर के अंदर मैं ये बताना चाहता हूं कि गाइड में क्या दिया गया है। गाइड के अंदर दिया जाता है कि अ धन क्षर, अधन क्षर। आ का अर्थ आपको पता ही होता है, ये उपसर्ग है। आ का अर्थ होता है नहीं, आ का अर्थ होता है नहीं। क्षर का अर्थ होता है नाश, या जिसको खर्च नहीं कर सकते, या जिसका क्षय नहीं हो, या जिसके टुकड़े नहीं हो। ये सारा मैं अक्षर के बारे में बता रहा हूं। अब देखना, ये सारा का सारा गाइड में दिया गया, अर्थात पूरे शब्द का अर्थ क्या होता है, जिसके टुकड़े नहीं हो, जिसको खर्च नहीं कर सकते, जिसका क्षय नहीं हो, जिसके टुकड़े नहीं हो, वह क्या कहलाता है, अक्षर कहलाता है। ये गाइड में दिया गया जो पूर्णतः क्या है, गलत है। अब अक्षर किसे कहते हैं, तो आपके सामने परिभाषा लिखी गई है, ध्वनियों का ऐसा समूह जिनका उच्चारण एक श्वास के एक ही आघात में हो जाए उसे क्या कहते हैं, अक्षर कहते हैं। अर्थात आघात का मतलब होता है झटके से उच्चरित हो जाए, उन ध्वनियों को क्या कहा जाता है, अक्षर कहा जाता है। अब समझते तो जितनी भी ध्वनियां हैं वो भाषा की सभी की सभी इकाइयां कहलाएगा। अक्षर के बारे में जो आपको लिखा गया है, जिसके टुकड़े नहीं हो, नाश नहीं हो, खर्च नहीं हो या क्षय नहीं हो, ये केवल और केवल गाइडों में दिया गया है, परंतु ये ब्रह्मा के अर्थ में दिया गया है, ये अक्षर की परिभाषा नहीं है। और अब बात करते हैं, जैसे गाइड में इसका उदाहरण भी मिलता है आप लोगों को कि जैसे कि क लिख दिया, अब गाइड में इसके नीचे हलन लगा देते हैं और गाइड में बोला जाता है कि ये हमारा अक्षर है, ये अक्षर नहीं है, ये केवल और केवल वर्ण कहलाता है। और अक्षर क्यों कहते हैं, क्योंकि इसके टुकड़े नहीं किए जा सकते, परंतु ये अक्षर जो परिभाषा दी गई है वह ब्रह्मा के अर्थ में दी गई है। अब अपन चर्चा करते हैं अक्षर किसे कहते हैं। सीधी सी भाषा में अक्षर होते कौन है, तो सभी स्वर और स्वरांत व्यंजन अक्षर कहलाते हैं। सभी स्वर और स्वरांत व्यंजन अक्षर कहलाते हैं। जैसे कि मैंने यहां पर लिखा है भारत, शब्द में कितने अक्षर है? भारत शब्द में कितने अक्षर है? यह पूर्ण रूप से शब्द है, मैं इस शब्द के अंदर अक्षर पूछ रहा हूं, भारत शब्द में कितने अक्षर है। अब कुछ विद्यार्थी क्या करते, इस भारत शब्द के टुकड़े कर लेते और टुकड़े करने पर क्या करते, भ को हलंत करते और भ से बाहर निकल जाता है क्या, आ। इसी प्रकार आगे चलते हुए वो र के टुकड़े करते, र से बाहर आता अ, फिर त के टुकड़े करे, त से बाहर आता है अ। इस प्रकार से टुकड़े करते उनके पास में यह आ जाते हैं छह। तो विद्यार्थी सीधा सा जवाब देता है भारत शब्द में कितने अक्षर होते हैं, छह। यह बात क्या है, गलत है। अब इसका अगर आपको उत्तर चाहिए, आप केवल किसी भी शब्द में कितने अक्षर है इसका एक ही उत्तर है, वह आप निकाल सकते हो। ध्वनियों का ऐसा समूह जिनका उच्चारण एक श्वास के एक ही आघात से होता है, अर्थात आपको किसी भी शब्द में यदि अक्षर ढूंढना है तो उसका उच्चारण करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, उच्चारण। आप भारत शब्द का उच्चारण कीजिए तो आपको मिल जाएंगे अक्षर कितने हैं, भारत। आप अगर उच्चारण करोगे तो पहला आघात लग रहा है भा, दूसरा आघात लग रहा है रत में, कितने अक्षर हो जाएंगे, दो। भारत शब्द में कितने अक्षर हैं, दो अक्षर। कोई सा भी शब्द हो निकाल सकते हो। भारत ये ले लो, इसका उच्चारण करो, मन, कितना आघात लग रहा है, एक, तो मन में कितना अक्षर है, एक अक्षर है। तो ये ध्यान रखना, जो अक्षर की परिभाषा होती है वह यही होती है, ध्वनियों का ऐसा समूह जिनका उच्चारण एक श्वास के एक ही आघात में होता है वह अक्षर कहलाता है। और अक्षर कौन होते हैं, तो सभी स्वर अक्षर कहलाते हैं। और यदि किसी व्यंजन का स्वर से अंत हो रहा तो वह भी क्या कहलाएगा, अक्षर कहलाएगा। अब वर्ण और अक्षर में क्या अंतर है ये देखते हैं। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको वर्ण के बारे में बताया था। वर्ण और अक्षर में क्या अंतर है ध्यान देना। वर्ण उस ध्वनि को कहा जाता है जिसके कभी टुकड़े नहीं हो। क्या नहीं हो सकते, टुकड़े नहीं होते। जैसे कि लिख दिया क, ये क हलंत है, ये हमारा वर्ण है। क्या है ये, वर्ण, क्योंकि क ध्वनि के अब टुकड़े नहीं किए जा सकते। अर्थात यदि अब अक्षर लिखना है तो ये लिख दिया क, ये अक्षर हो जाएगा। दोनों में अंतर क्या है, क के नीचे हल चिन्ह लगा हुआ है, अर्थात अब इस क वर्ण के टुकड़े नहीं किए जा सकते। क लिखा है उसमें स्वर है, ये अक्षर है, ये अक्षर होगा, ये हमारा अक्षर नहीं है, ये केवल और केवल क्या है, वर्ण कहलाता, दोनों में अंतर। और दूसरी बात ये ध्यान रखना, सदैव बिना स्वर के कभी अक्षर नहीं होता, सदैव स्वर सहित होगा। जो भी अक्षर होता है उसमें एक क्या होता है, स्वर होता है। तो आपको ये सदैव ध्यान रखना है, वर्ण के टुकड़े नहीं किए जा सकते, अक्षर के टुकड़े किए जा सकते। और किसी शब्द में अक्षर ढूंढना है तो आप केवल एक ही माध्यम है उसका, उस शब्द का आप क्या करोगे, उच्चारण करोगे, और आपको जितने आघात लगे, जितने झटके लगे, वह क्या कहलाएगा, अक्षर कहलाएगा। अब बात करते <clears throat> आगे देखोगे आपको मिलेगा शब्द। अक्षर के बाद में भाषा के विकास क्रम में आता है शब्द। शब्द के बारे में समझते क्या होता है। शब्द सबसे पहले लिखा है सार्थक समूह होना चाहिए। सार्थक का अर्थ होता है अर्थ के सहित, अर्थात समूह हो, वर्णों का हो या ध्वनियों का हो या अक्षरों का हो, परंतु वह सदैव सार्थक होना चाहिए। निरर्थक होगा तो वह शब्द नहीं कहलाएगा। जैसे कि एक शब्द लिखा है नीचे लकम, क्या लिखा है? लकम। अब ये वर्णों का समूह तो है, परंतु यहाँ पर ये ध्यान देने योग्य बात है, ये समूह होने के साथ साथ में सार्थक नहीं है, ये निरर्थक है। लकम का कोई अर्थ नहीं होता, अर्थात यह शब्द नहीं होगा। अब आगे शब्द लिखा है कमल। कमल का अर्थ होता है ये जो समूह है वर्णों का, ये सार्थक समूह है, अर्थात कमल हमारा क्या हो जाएगा? शब्द हो जाएगा। अब कमल के कितने अर्थ निकलते? कमल के बहुत सारे अर्थ निकलते हैं। कमल का अर्थ फूल भी हो सकता है या कमल किसी व्यक्ति का नाम भी हो सकता है। तो शब्द उसे कहते हैं जिसमें वर्णों का क्या होना चाहिए? सार्थक समूह होना चाहिए, वह आपका क्या कहलाएगा? शब्द। आगे बढ़ेंगे तो शब्दों के बाद में जो अगला चरण आता है वह आता है वाक्य। वाक्य के अंदर भी ध्यान देना है, वह सदैव सार्थक समूह होता है। कैसा समूह होता है? सार्थक समूह। और वाक्य सदैव क्रम में होता है। हिंदी के अंदर जो वाक्य का क्रम होता है उसके अंदर सदैव ध्यान रखना, यह आरपीएस ने बहुत बार प्रश्न पूछा एग्जाम में। सबसे पहले कर्ता आएगा, फिर कर्म आएगा, फिर क्या आ जाएगी? क्रिया। इसी क्रम, इसी क्रम में चलता है ये वाक्य। और आगे बढ़ेंगे, दो वाक्य बना रखे, कमल विद्यालय जा रहा है। ये जो वाक्य आया है यह व्यक्ति के लिए आया है। किसके लिए आया है? यह व्यक्ति के लिए आया है। अगला वाक्य देखिए, तालाब में कमल खिल चुका है, यह फूल के लिए आया है। यह वाक्य किसके लिए आया? फूल के लिए आया है। अब ध्यान देना, भाषा का जो विकास क्रम होता है वह छह चरणों में होता है। पहला जो चरण आता है वह ध्वनि आता है, जो सदैव कैसी होती है? अस्पष्ट होती है। दूसरा जो चरण आता है वह आता है भाषा ध्वनि। भाषा ध्वनि ध्वनि की अपेक्षा कैसी होती है? स्पष्ट होती है। अगला चरण आता है वर्ण। वर्ण किसे कहते हैं? तो सदैव ध्यान रखना, ऐसी ध्वनि जिसके कभी टुकड़े नहीं किए जा सकते। वर्ण के परीक्षा में पूछे जाए कितने रूप होते हैं, तो दो रूप होते हैं, एक मौखिक रूप होता है, दूसरा लिखित रूप होता है। वर्ण कौन कौन है? अ, आ, ई और क। हलंत होगा तो वर्ण कहलाएगा, अन्यथा वह वर्ण की श्रेणी में नहीं रखा जाएगा। अब यहाँ पर जो लिखा है ध्वनि अस्पष्ट होती है, भाषा ध्वनि अपेक्षाकृत स्पष्ट होती है, वर्ण सबसे स्पष्ट होता है। वर्ण के बाद में जो अगला चरण आता है वह आता है अक्षर। अक्षर मिलकर किससे बनता है? तो ध्वनि या ध्वनियों के समूह से। अक्षर किससे मिलकर बनता है? ध्वनि या ध्वनियों के समूह से अक्षर मिलकर बन जाता है। और इसके बाद में लिखा है अक्षर कौन होते हैं? तो सभी स्वर और स्वरांत व्यंजन अक्षर होते हैं।
किसी भी शब्द में आपको अक्षर ढूंढना है तो सीधा सा है, उसकी परिभाषा देखिएगा। ध्वनियों का ऐसा समूह जिनका उच्चारण एक श्वास के एक ही आघात मतलब झटके से होता है, वह अक्षर कहलाता है। आपको मैंने बताया था भारत शब्द के अंदर कितने अक्षर हैं, तो दो अक्षर हो जाएंगे। कैसे? तो एक तो भा, दूसरा क्या हो जाएगा, रथ। आगे बढ़ेंगे, अगला जो चरण आता है वह शब्द आता है। शब्द जो होता है वह सार्थक समूह होता है। सार्थक का अर्थ होता है अर्थ सहित, और शब्द लिखा है लकम, लकम कोई शब्द नहीं है क्योंकि ये निरर्थक है। कमल हो जाएगा, फूल भी हो सकता है, व्यक्ति भी हो सकता है। अगला चरण आता है वाक्य। जो सार्थक समूह वह क्रमबद्ध होना चाहिए। क्रमबद्ध का अर्थ होता है कि जो हिंदी में वाक्य चलता हुआ एक निश्चित क्रम में होता है, पहले कर्ता आता है, फिर कर्म आता है, फिर क्या आती है, क्रिया आती है। अगला बिंदु देखेंगे अपन। अब परीक्षा के अंदर भाषा के जो ध्वनियों पर आधारित प्रश्न होते हैं, बहुत सारे परीक्षा में पूछे गए। महिला सुपरवाइजर 2015 में एक प्रश्न पूछा गया था, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी। मैं आपको यहाँ पर इस डायग्राम के माध्यम से भाषा की इकाइयों पर आधारित जितने भी प्रश्न बनते हैं वो सारे अभी बताने वाला हूं, देखिएगा। सबसे पहले बात करेंगे शब्द शुद्धि की दृष्टि से भाषा की इकाइयां। ये इकाइयां सही लिखा हुआ है। कुछ विद्यार्थी इकाइयां शब्द को ऐसा लिखते हैं, ध्यान देना यह अशुद्ध होता है। क्यों? क्योंकि जब एक वचन से आप बहुवचन बनाते हो तो शब्द की अंतिम मात्रा यदि दीर्घ ई या उ हो तो बहुवचन बनने पर वह दोनों मात्रा कैसी हो जाती है, लघु हो जाती है। इसलिए भाषा की इकाइयां ये वाला शुद्ध होगा, यह अशुद्ध होगा। अब बात करते हैं भाषा की इकाइयों पर आधारित पहला प्रश्न लेते हैं, उच्चारण या मौखिक दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी। उच्चारण की दृष्टि से या मौखिक दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी, तो इसका उत्तर हो जाएगा ये उच्चरित बोलना, जिसको केवल अपन क्या कर सकते हैं, सुन सकते या उच्चरित कर सकते, इसका उत्तर होता है ध्वनि। क्या उत्तर हो जाएगा? भाषा की सबसे छोटी इकाई, परंतु आधार कौन सा है, उच्चारण या मौखिक दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी होगी, तो उत्तर हो जाएगा ध्वनि। अगला देखिएगा, लेखन लिपि या लिखित दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी, लेखन मतलब लिखने की दृष्टि से या लिखित आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी, तो अभी आपको जवाब देना है, इसका उत्तर होता है वर्ण। क्या उत्तर हो जाएगा? वर्ण। दोनों में अंतर है, देखिएगा। अगर आपको प्रश्न पूछे मौखिक आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी, उत्तर देना है केवल ध्वनि। यदि आपको प्रश्न पूछे लिखित आधार पर या लेखन या लिपि की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है, तो आपका उत्तर हो जाएगा वर्ण। अगला प्रश्न देखिएगा, शब्द रचना की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? मतलब शब्दों की रचना किससे होती है उस दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो सबसे पहले अपन चर्चा करें शब्द की रचना किससे होती है। कमल शब्द जो बना है वो वर्ण से बना है, तो शब्द रचना की दृष्टि से भाषा की जो सबसे छोटी इकाई है वह हो जाएगा वर्ण, क्योंकि शब्दों की जो रचना होती है वह वर्णों से होती है। अर्थात ध्यान देना, भाषा का जो मूल आधार होता है, भाषा किससे बनती है, तो सदैव ध्यान रखना वो वर्ण वर्णों से बनती है। तो भाषा का मूल आधार क्या हो जाएगा? वर्ण हो जाएगा। अगला लिखा है सार्थक अर्थ की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? सार्थक अर्थ का अर्थ ये होता है जिसका कोई अर्थ हो, उस दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो हमारा उत्तर हो जाएगा शब्द। हमारा उत्तर हो जाएगा शब्द। तो सार्थक अर्थ की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई हो जाएगी शब्द। अगला प्रश्न देखिएगा, यह आरपीएससी में पूछा गया है, व्याकरणिक पूर्णता की दृष्टि से। प्रश्न यह है व्याकरणिक पूर्णता की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी? सबसे पहले व्याकरणिक पूर्णता होता क्या है? तो जहां पर हमारी व्याकरण पूरी होती है अर्थात पूर्णता का बोध कराती है, उस शब्द की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो व्याकरण कहां पूरी होती है? सीधी सी बात है, व्याकरण तो पूरी वाक्य के अंदर हो जाती है, जहां पर एक कर्ता मिलता है, जहां पर एक कर्म मिलता है, जहां पर एक क्रिया मिलती है, यह वाक्य की पूर्णता होती है। अब आगे बढ़ेंगे, स्वतंत्र अर्थ की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी? यह बहुत ही अच्छा प्रश्न है। स्वतंत्र, अब जो अर्थ तो है परंतु वो अर्थ भी कैसा है? स्वतंत्र अर्थ की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी? अब इसको स्वतंत्र क्यों कहते हैं और सार्थक अर्थ की दृष्टि से कौन सी इकाई है? और यहां पर एक शब्द दिया गया है अर्थ, परंतु अर्थ से पहले भी एक शब्द दिया गया है, वह है स्वतंत्र अर्थ की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी। समझिएगा इसको, देखिए जैसे मैंने एक शब्द लिखा है कमल। अब इस कमल शब्द का अर्थ क्या होता है? तो एक विद्यार्थी बोलेगा सर कमल शब्द का अर्थ होता है फूल। दूसरा विद्यार्थी ये भी तो बोल सकता है सर कमल नाम का एक व्यक्ति भी हो सकता है। तीसरा विद्यार्थी बोलेगा सर कमल नाम का एक कोचिंग संस्थान भी हो सकता है। अर्थात जो शब्द होता है वह स्वतंत्र होता है। मैं तीन विद्यार्थियों का नाम लेता हूं, राम, श्याम, मोहन, इन तीनों को मैं कमल शब्द दिखाता हूं। वो बोलते हैं सर एक कमल शब्द का अर्थ होता है फूल, दूसरा सोचता है सर कमल नाम का एक व्यक्ति है, तीसरा सोचता है सर कमल नाम की एक कोचिंग संस्थान है। अर्थात राम, श्याम, मोहन तीनों क्या है? स्वतंत्र है। वह इस कमल शब्द का अलग-अलग अर्थ निकाल सकते हैं, बाध्य नहीं है कि वह एक ही बात सोचे कि ये फूल है, नहीं, ये क्या है? स्वतंत्र है। और स्वतंत्र अर्थ की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन होगा? तो वह इसका उत्तर हो जाएगा शब्द।
शब्द ही है जो भाषा की सबसे स्वतंत्र इकाई कहलाता है, क्योंकि आप यदि मैं इसको वाक्य में बांध लेता हूं, कमल विद्यालय जाता है, मैं अगर इसको वाक्य में बांध लेता हूं कमल विद्यालय जाता है, यहां पर लिखा है कमल विद्यालय जा रहा, यहां पर सभी के लिए एक ही अर्थ होगा, वह होगा यह किसी व्यक्ति के बारे में बता रहे। यहां पर आप स्वतंत्र नहीं रहोगे क्योंकि यहां पर इस कमल शब्द को मैंने वाक्य में प्रयोग कर लिया है, अर्थात सभी के लिए कमल विद्यालय जा रहा, इस वाक्य का यही बोध होगा कि कमल एक व्यक्ति है। अब लिखा है दूसरा, तालाब में कमल खिल चुका है, यहां पर भी कमल शब्द आया है, यहां पर भी आप बाध्य हो, स्वतंत्र नहीं हो, क्योंकि इस कमल शब्द का अर्थ अभी क्या है, केवल फूल है, जो सभी के लिए क्या हो जाएगा, फूल ही होगा। वाक्य स्वतंत्र नहीं होता, केवल शब्द स्वतंत्र होते हैं। <clears throat> अगला प्रश्न देखिएगा, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी? अब ये महिला सुपरवाइजर 2015 का प्रश्न है। मैंने आपको जितने भी प्रश्न बोर्ड पे बताए हैं वो सारे के सारे किसी न किसी आधार पर है। अब जो प्रश्न आया आपकी आंखों के सामने वह महिला सुपरवाइजर 2015 का प्रश्न है। यहां पर ध्यान देने योग्य बात यह है, आपको कोई आधार नहीं दिया गया है, केवल और केवल ऐसा प्रश्न पूछा है भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है। अब भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है, अपन खुद सोचे कि जब भाषा का विकास क्रम हुआ था तो सबसे पहले ध्वनि आई, अर्थात बालक सीखता है तो सबसे पहले ध्वनि सीखता है, सीधा सा वर्ण नहीं सीखता। तो इसका उत्तर भी क्या हो जाएगा, ध्वनि होगा। क्या उत्तर होगा, ध्वनि। परंतु आप सोच रहे होंगे कि यह उत्तर गलत है। हाँ, मैं मानता हूं यह उत्तर गलत नहीं है, ये केवल और केवल जो चयन बोर्ड है उसने इसका उत्तर ध्वनि नहीं माना और चयन बोर्ड ने जो उत्तर माना था वह माना था वर्ण। अब इसका उत्तर सही क्या है? सही में इसका उत्तर ध्वनि ही है और ध्वनि ही रहेगा, परंतु जो चयन बोर्ड है उसने अपनी आंसर की जारी की थी तब इसका फाइनली जो उत्तर माना था वह क्या माना था, वर्ण। क्या माना था, वर्ण। अर्थात अब अपन तुलना करते हैं कि ऐसा क्यों होता, तो सीधी सी बात है प्रत्येक भाषा से प्रत्येक ध्वनि से कोई भाषा नहीं बनती है, इस कारण से इसका उत्तर क्या माना था, वर्ण। तो आप भी चयन बोर्ड के अनुसार इसका उत्तर क्या कर ले हुए, वर्ण कर ले। अगर वर्ण विकल्प में नहीं दिया गया हो तो सीधा सा उत्तर हमारा पहला उत्तर ही यही होगा, क्या, ध्वनि हो जाए। क्या हो जाएगा, ध्वनि। इस प्रकार से भाषा का विकास क्रम होता है। पुनः एक बार मैं रिपीट कर रहा हूं, भाषा का विकास क्रम छह चरणों में होता है। जो पहला चरण आता है वह ध्वनि होता है और ध्वनि सदैव अस्पष्ट होती है। ध्वनि के बाद में आता है भाषा ध्वनि, जो अपेक्षाकृत स्पष्ट होती है, वह ध्वनि की तुलना में स्पष्ट होगी। अपेक्षा का अर्थ होता है तुलना। फिर अगला जो चरण आता है वह होता है वर्ण। वर्ण सबसे स्पष्ट होता है क्योंकि वर्ण को अपन पढ़ भी सकते, लिख भी सकते और बोल भी सकते। और वर्ण के दो रूप होते हैं, ये परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है। दो रूप होते हैं, मौखिक व लिखित। वर्ण को आप लिख भी सकते हो और बोल भी सकते हो।
वर्ण कौन कौन से होंगे? अ, आ, क हलंत होगा तो वर्ण कहलाएगा। अगला चरण आता है अक्षर। अक्षर किसे कहते हैं, यह सबसे बड़ी चीज है, आपको समझनी है। अक्षर के बारे में गाइडों में दिया गया है, मैं केवल गाइडों की बात कर रहा हूं जिसके अंदर यह दिया गया है अ उपसर्ग है और मूल शब्द बताते हैं क्षर, और क्षर का अर्थ बताते हैं जिसका नाश नहीं हो, टुकड़े नहीं हो, जिसको खर्च नहीं कर सकते, जिसका क्षय नहीं हो। ये अक्षर की परिभाषा नहीं है, गलत दिया गया है, ध्यान देना। ये जो परिभाषा है अक्षर की केवल और केवल ब्रह्मा के अर्थ में है, ब्रह्मा के अर्थ में दिया गया जिसके टुकड़े नहीं हो, जिनका नाश नहीं हो, जिनको खर्च नहीं कर सकते, वह केवल केवल ब्रह्मा के परिभाषा है। अब ध्यान देना कि अक्षर किसे कहते हैं। ध्वनियों का ऐसा समूह जिनका उच्चारण एक श्वास के एक आघात में हो जाए उसे अपन कहेंगे अक्षर। जैसे कि मैंने आपको बताया था, यहां पर एक शब्द लिख दिया मैंने भारत। अब परीक्षा में यह प्रश्न पूछा जाता है इस भारत शब्द में कितने अक्षर हैं, तो विद्यार्थी क्या करता है, इसके टुकड़े करने बैठता है, टुकड़े करके इसका उत्तर निकाल लेता है छह, और यह उत्तर क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। अब भारत शब्द का उच्चारण कर लो आप, भारत, भारत, दो आघात लग रहे, दो झटके लग रहे, अर्थात एक और एक, ये भारत शब्द में कितने अक्षर हो जाएंगे, दो। और ध्यान देना बिना स्वर का अक्षर हो ही नहीं सकता। मैंने क लिख दिया, ये अक्षर है। अगर मैंने क लिखकर इसके नीचे हलंत कर दिया, ये ध्यान देना अक्षर नहीं कहलाएगा, ये केवल और केवल वर्ण कहलाएगा, जो ऐसी ध्वनि जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते। ये हमारा अक्षर है, ये क हमारा वर्ण है। अगली बात, अगला जो आता है शब्द आता है। शब्द कैसे बनता है, तो सार्थक ध्वनियों का समूह होता है जिसका कोई न कोई अर्थ निकलता है। उसके बाद में जो अगला चरण आता है वह आता है वाक्य, जो वाक्य सदैव सार्थक समूह होता है और क्रमबद्ध होता है। और हिंदी भाषा के अंदर जो व्याकरण में वाक्य का जो क्रम होता है, सबसे पहले कर्ता आता है, फिर कर्म आता है, फिर क्रिया आती है। इस प्रकार से भाषा का विकास क्रम समाप्त हो जाता है। उम्मीद करता हूं साथियों यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। यह जो सेवाएं दी जा रही है पूर्णतः निःशुल्क है, अर्थात आप इसका लाभ उठाएं और कमेंट बॉक्स के माध्यम से मुझे बताएं आपको व्याकरण के अंदर कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं। वह अगले वीडियो में मैं सारे टॉपिक लेकर आऊँगा। आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। शेयर करने का तात्पर्य यह है कि जो विद्यार्थी यहाँ तक अर्थात सिटी तक नहीं पहुँच पा रहे, वो विद्यार्थी घर बैठे इस वीडियो के माध्यम से फ्री निःशुल्क पढ़ सकते हैं। तो मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में। धन्यवाद।